उत्तराखंड में कांग्रेस नेता हरीश रावत की सुरक्षा में सेंध का मामला सामने आया है और पूर्व सीएम हरीश रावत काशीपुर में एक कार्यक्रम में शामिल होकर जैसे ही मंच से नीचे उतरे तभी एक आदमी चाकू लेकर वहां पहुंच गया। हालांकि कुछ ही देर में उस आदमी को काबू में कर लिया गया। तस्वीर आप देख रहे हैं किस तरीके से पूरी घटना हुई। काशीपुर पहुंचे हुए थे उत्तराखंड के पूर्व सीएम हरीश रावत और तभी अचानक उनकी सुरक्षा में सेंध मारते हुए एक व्यक्ति वहां पर चाकू लेकर मंच पर किस तरीके से पहुंच जाता है और कैसे उसको रोका जाता है, तस्वीर आपके सामने है। और बिहार के वैशाली से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। वहां लूट के इरादे से गहनों की दुकान में घुसे एक लुटेरे को उल्टे पांव लौटना पड़ गया। दरअसल उसने बंदूक की नोक पर दुकान को लूटना चाहा, लेकिन दुकानदार की हिम्मत ने उसकी इस कोशिश को नाकाम कर दिया, जिसकी गवाही दी वहां लगे सीसीटीवी कैमरे के फुटेज ने, जिसमें दिखा कि बदमाश दुकान में ग्राहक बनकर आया और मौका पाकर उसने अपने जेब से बंदूक निकाल ली। वो दुकानदारों को धमकाने की कोशिश में लगा रहा। उनमें एक ने उसकी तरफ झपट्टा मार दिया। जैसे ही वो लोग लुटेरे की तरफ बढ़े, उसके हाथ पांव फूल गए और वो वहां से भाग निकला। दोनों लोगों ने समझदारी दिखाते हुए पहले दुकान का शटर बंद किया ताकि किसी तरह का कोई नुकसान ना हो। इसके बाद उन लोगों ने इसकी शिकायत थाने में दर्ज कराई, जिसके बाद वहां पुलिस की एक टीम जांच के लिए पहुंच गई।
झारखंड के पाकुड़ से डरा देने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहां एक बस और ट्रक में जोरदार टक्कर हो गई। इस दर्दनाक हादसे में 10 लोगों की मौत हो गई, जबकि 15 जख्मी हो गए। क्योंकि ये सड़क हादसा इतना जबरदस्त था कि टक्कर के बाद बस के परखचे उड़ गए। उसका अगला हिस्सा तो जैसे पूरी तरह खत्म ही हो गया, यहां तक कि उसका टायर भी बस से अलग हो गया और कई यात्री उसमें फंसे रह गए।
इसमें जो है ट्रक ने आकर के बहुत तेजी से टक्कर मारी है और कुछ दूर तक घसीटे भी हैं।
इस सड़क हादसे की जानकारी मिलने पर राहत बचाव का काम शुरू किया गया। जैसे तैसे कुछ लोगों को बस से बाहर निकाला गया और फिर उन्हें इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया, लेकिन कई लोगों ने उस बस में ही दम तोड़ दिया।
और Delhi के Chandni Chowk इलाके की लाजपत राय मार्केट में भीषण आग लगने से अफरा तफरी का माहौल बन गया, जिसकी खबर तुरंत फायर ब्रिगेड को दी गई।
जिसके बाद फायर ब्रिगेड की 12 गाड़ियां वहां पहुंची और फौरन आग बुझाने का काम तेज कर दिया। वहां लगी आग को बुझाने में दमकल कर्मियों के पसीने छूट गए, क्योंकि जब तक वो यहां पहुंचे तब तक आग काफी फैल चुकी थी। करीब तीन घंटे की मशक्कत के बाद फायर ब्रिगेड की टीम आग को बुझा पाई, लेकिन तब तक कई दुकानें जलकर राख हो चुकी थी।
सत्तर अस्सी दुकानें झुलसी हुई हैं, खाक हो गई, जो खाक हो गई हैं। करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है।
वहां से सामने आई तस्वीरों में कई दुकानें पूरी तरह जली हुई नजर आईं, जबकि कुछ दुकानों का सामान भी जमीन पर बिखरा हुआ दिखा। इलाके के लोगों ने आग के पीछे शॉर्ट सर्किट को वजह बताया।
लंदन में रहने वाले एक आदमी ने अरेंज्ड मैरिज से बचने के लिए अनोखा तरीका निकाला। पाकिस्तानी मूल के 29 साल के इस शख्स का नाम मोहम्मद मलिक है, जिसने अरेंज्ड मैरिज से बचने के लिए विज्ञापन की मदद ली और पत्नी की तलाश के लिए इंग्लैंड के बर्मिंघम शहर में बड़ी बड़ी होर्डिंग लगवा दी, जिनमें उसने खुद को अरेंज्ड मैरिज से बचाने के लिए लोगों से मदद करने की अपील की। इसके साथ ही होर्डिंग में पत्नी की तलाश के लिए बनाई गई एक वेबसाइट की भी जानकारी दी गई। शादी के विज्ञापन के लिए लगाई गई ये होर्डिंग देखते ही देखते इंटरनेट पर वायरल हो गई, जो 14 जनवरी तक बर्मिंघम शहर में लगी रहेगी। जम्मू कश्मीर के चार पूर्व सीएम की एसपीजी सुरक्षा छिन गई। केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के चार पूर्व मुख्यमंत्रियों को मिली एसपीजी सुरक्षा वापस ले ली। इनमें महबूबा मुफ्ती, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला और गुलाम नबी आजाद का नाम शामिल है। यह फैसला इन नेताओं की सुरक्षा की समीक्षा के बाद लिया गया। यूपी में आम आदमी पार्टी ने कोरोना खतरे की वजह से अपनी सभी चुनावी रैलियों को रद्द करने का ऐलान किया। इसके बाद पार्टी नेता अब शनिवार को वाराणसी में वर्चुअल जनसभा करेंगे। एशेज सीरीज के चौथे टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में आठ विकेट पर 416 रन बना लिए। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने अपनी पारी घोषित कर दी। आखिर में दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक इंग्लैंड ने बिना कोई विकेट गंवाए तेरह रन बना लिए। आगरा में कुछ जूता कारोबारियों के ठिकानों पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की छापेमारी लगातार तीसरे दिन भी जारी रही। खबर है कि वहाँ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कई बड़ी जानकारियाँ हाथ लगी। बिहार के मधेपुरा में चौरासी साल के एक बुजुर्ग ने एक साल के अंदर कोरोना वैक्सीन की 11 डोज लगवाने का दावा किया, जिससे स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया और मामले की जाँच के आदेश दे दिए गए। ब्रह्मदेव मंडल नाम के इस बुजुर्ग ने दावा किया कि उन्होंने आठ बार अपना आधार कार्ड और अपना मोबाइल नंबर बताकर टीके लगवाए, जबकि तीन बार अपना वोटर आईडी कार्ड और अपनी पत्नी का मोबाइल नंबर बताकर टीके लगवाए।
अभी तक मैंने ग्यारह सुइया लिया हूँ।
इस बुजुर्ग ने 11 बार कोरोना के टीके लगवाने के फायदे भी गिनाए।
कमर में की दर्द होता है वह ठीक हो जाता है। मैं चल फिरने में असमर्थ रहते, दर्द होता वह दर्द मेरा खत्म हो गया है।
वहीं स्वास्थ्य विभाग ने बुजुर्ग का दावा सही साबित होने पर कार्रवाई का भरोसा दिया।
जाँच का विषय है, जाँच कराने पर ही हमको पता चलेगा। अगर ऐसी बात होगा जो दोषी होंगे उन पर कार्रवाई करेंगे।
स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने एम्स Delhi में उन स्वास्थ्य कर्मियों से मुलाकात की जिनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इस मुलाकात के दौरान उन्होंने स्वास्थ्य कर्मियों का हौसला बढ़ाया और सभी के जल्द ठीक होने की कामना की। Delhi पुलिस ने बाइक के जरिए लूट की वारदात को अंजाम देने के एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस का कहना है कि ये आरोपी अपने भाई और कुछ लड़कों के साथ मिलकर उस इलाके में मोबाइल और चेन छीनने का काम करता था।